साथियों, बड़े हर्ष की बात है कि आज हमारे साथ आकाशवाणी के स्टूडियोज में डॉक्टर कपिल तिवारी जी स्थित हैं। हमारा हर्ष कई गुना तब और बढ़ जाता है जब हमें ये पता लगता है कि जब आप आज यहाँ हैं तो आप पद्मश्री सम्मान से अलंकृत हो चुके हैं। तो ये हम सभी के लिए, भोपाल वासियों के लिए, सागर वासियों के लिए, क्योंकि आपकी जो यात्रा है, आपका जो जीवन है, वो सागर से शुरू हुआ, या कहें कि पूरे मध्य प्रदेश वासियों के लिए बहुत गर्व की बात है। तो आज हम जानेंगे तिवारी साहब की जीवन यात्रा के बारे में, उनके कार्यों के बारे में, और निश्चित ही जब ये बातचीत समाप्त होगी तो हम सब उत्साह से भरे होंगे। तिवारी जी, बहुत बहुत स्वागत हमारे स्टूडियोज में आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले तिवारी साहब आपसे यही जानना चाहते हैं कि पद्मश्री सम्मान से अलंकृत हुए हैं आप, लगभग 20-25 दिनों पहले इसकी घोषणा हुई है, आपकी प्रतिक्रिया?
असल में ये थोड़ा सा मुझे भौचक कर देने <laughs> वाला मामला था। बात यह है कि मैं पुरस्कारों, सम्मानों की ना जीवन में कभी आशा करता था, ना मुझे इसकी अपेक्षा थी।
हम्म।
जिन लोगों को इन सम्मानों की बहुत अभीप्सा होती है, वे बहुत खुश भी होते होंगे।
जी।
<laughs> मुझे ऐसा लगता है और मैं जिस क्षेत्र में काम करता हूँ कि उसमें कुछ व्यक्तिगत जैसा नहीं है। मैंने जो काम किया है वो एक सामुदायिक काम है।
जी।
उसमें बहुत सारे सैकड़ों सैकड़ों लोग मेरे साथ थे। दरअसल इस श्रेय के वास्तविक अधिकारी और प्रसन्नता के सहभागी वे <laughs> सारे लोक कलाकार, लोक संस्कृति से जुड़े लोग, जनजाति संस्कृति से जुड़े लोग, वे सब लोग हैं। तो मेरी खुशी इस मायने में बहुत बड़ी है कि मेरे साथ पद्मश्री का सम्मान मध्य प्रदेश की भील जनजाति की चित्रकार भूरी बाई को भी दिया गया है।
बिल्कुल।
आ, मैं आपसे बता नहीं सकता कि जिन लोगों के लिए मैं काम कर रहा था और हमेशा उनको लेके इतना संवेदित होता हूँ, ये भगवान की कृपा ही है कि सम्मान देते भी उसने इस बात का ख्याल रखा कि एक अद्भुत कलाकार भूरी बाई जो हैं उन्हें मेरे साथ ही पद्मश्री मिला है। मेरी खुशी जैसे दोगुनी हो गई है।
आ, हम सब जानते हैं कि जिस पड़ाव पर या जिस मुकाम पर आप आज खड़े हैं उसमें ज़रूर कुछ सृजन के बीज जो है वो आपके अंदर बचपन में ही आ गए होंगे।
जी।
थोड़ा आपको हम चाहेंगे कि हमें अपने बचपन के बारे में बताएं, आपको अपने यादों के गलियारों में ले जाना चाहेंगे।
मैं अपने बचपन के बारे में क्या बताऊं, मैं एक इतने अभावग्रस्त घर में पैदा हुआ जिनके बच्चों को बचपन जीने का मौका ही नहीं मिलता है। <laughs> इसको ठीक से समझें कि बड़े सौभाग्यशाली बच्चे होते हैं वो जिन्हें बचपन जीने दिया जाता है, जो खेल सकते हैं, कूद सकते हैं, शरारतें कर सकते हैं।
जी।
मेरा बचपन मुझे जब तक याद आता है कि <laughs> अभाव आदमी की ज़िंदगी में कौन सा अपमान लेके नहीं आता, कौन सी उपेक्षा, कौन सी परीक्षा नहीं लेता जीवन उसमें, वो सब <laughs> हमें भुगतना पड़ी। तो ऐसा लगता है कि सीधे बड़ा हुआ हूँ जैसे कभी।
हम्म।
बचपन की कोई स्मृति याद भी नहीं करना चाहता। <laughs> तो जब बड़ा हुआ थोड़ा तो मैंने पाया कि मैं संभवतः पढ़ने लिखने में बेहतर हूँ। और इस वजह से मैंने एकाग्र किया कि <laughs> अभाव का ये जीवन काटने का एक तरीका यही हो सकता है कि मैं खुद को अच्छी तरह से शिक्षा में केंद्रित करूँ, मैं पढ़ूं और उसमें अपना ध्यान लगाऊँ।
हम्म।
तो आपको हैरत होगी ये जान के कि एक किशोर के जीवन में जो बदलाव <laughs> आते हैं युवा होने के बीच में, मैंने उनका भी बहुत शिद्दत से अनुभव नहीं किया, क्योंकि मैं पढ़ाई के साथ साथ उस समय एक कबीरपंथी मठ में भी था, जहाँ मेरे चाचा रहते थे और मैं उनकी सेवा में था, उनसे कुछ सीखता था और मुझे दर्शन संबंधी बहुत सारी देशनाएँ उनसे समझने का मौका मिला।
जी।
तो एक अनौपचारिक शिक्षा हो रही थी, एक औपचारिक शिक्षा विश्वविद्यालय में हो रही थी। इन दोनों के बीच में मेरा मानस बन रहा था और जैसा कि हमेशा होता है, मेरे भीतर मतलब जीवन और व्यवस्था को लेकर तीव्र आक्रोश था और मुझे ऐसा लगता था कि जीवन बदलना चाहिए।
हम्म।
इसके लिए एक व्यक्ति के रूप में मैं जो कुछ भी कर सकता हूँ, मैं ज़रूर करूँगा। मैंने यथासंभव अपने समय के प्रतिरोधी आंदोलनों में सक्रिय भूमिका निभाई और मुझे ऐसा लगता था कि एक विद्यार्थी के रूप में मैंने अपना फ़र्ज़ अदा किया है।
जी।
लेकिन पढ़ाई लिखाई में बहुत अच्छा होने की वजह से उसमें मुझे ज़्यादा बाधाएँ नहीं आई और बहुत जल्दी मेरा जीवन पटरी पे आ गया। तो <laughs> मैं एक कठिन जीवन की स्मृति के लिए ये साक्षात्कार का समय बहुत कम होगा, इसको हम रहने देते हैं।
जी।
मैं कहीं और मतलब संयोग वशात में अपनी शिक्षा मैंने सागर विश्वविद्यालय से डॉक्टरेट किया।
ज़रूर। जी जी, मैं वहीं पर आ रहा था।
हाँ जी, और फिर भोपाल आया मैं उन्नीस सौ बयासी में, आदिवासी लोक कला अकादमी में।
जी आ, सागर विश्वविद्यालय का आपने ज़िक्र किया जहाँ पर आपकी जो विद्यालयीन शिक्षा है वो गुजरी है।
जी।
आ, उसके बारे में हम चाहेंगे कि थोड़े अनुभव हमारे श्रोताओं के साथ साझा करें।
बहुत अद्भुत शिक्षकों की स्मृति, ऐसे शिक्षक जो आज तो दुर्लभ ही हो गए हैं। मतलब मैं जो कुछ भी हूँ उसकी निर्मिति में मेरे अध्यापकों का बहुत बड़ा योगदान है। तो और एक शैक्षिक वातावरण, एक शैक्षिक वातावरण सागर विश्वविद्यालय में उस समय इतना अद्भुत था कि पढ़ाई करने में मन लगता था।
हम्म।
विद्यार्थी आपस में मतलब अपने अध्ययन संबंधी चर्चा को साझा करते थे। एक बहुत ही समृद्ध राष्ट्रीय स्तर का पुस्तकालय सागर विश्वविद्यालय में था, जो संभवतः मध्य प्रदेश में तो कहीं नहीं था और उतना विशाल पुस्तकालय।
जी।
मुझे याद है डेढ़ लाख से अधिक पुस्तकों का संग्रह था वहाँ। तो इसको भी मैं अपना सौभाग्य मानूँगा कि मैं भाषा साहित्य के अलावा बहुत सारे विषयों की पुस्तकें अपनी स्वेच्छा से और शिक्षक मुझे आ, अपने कार्ड दे देते थे कि तुम्हें जो भी किताब इशू करवाना हमारे कार्ड पे करवा लो।
जी।
तो मैं इतिहास की किताबें मनोविज्ञान की किताबें समाजशास्त्र की किताबें दर्शन की किताबें इशू करवा लेता था वो पढ़ता रहता था। तो ये कहना ज़्यादा अच्छा होगा कि साहित्य से अधिक समय <laughs> मतलब मेरा निकला है समाजशास्त्र इतिहास मनोविज्ञान दर्शन भूगोल इन विषयों को भी साथ में पढ़ने में।
जी।
लेकिन इसका फ़ायदा ये हुआ कि मैं विषयों को एक समग्रता में देखने की दृष्टि अपने विश्वविद्यालयीन जीवन में ही प्राप्त कर चुका था।
हम्म।
मुझे ये रहस्य समझ में आ गया था कि जीवन एक और समग्र है। हम अपनी सुविधा के लिए विषयों को विभाजित कर लेते हैं।
जी।
सच ये है कि जीवन उस तरह विभाजित नहीं होता है।
वाह।
हम एक चीज़ पढ़ते हैं तो दूसरे में उसके तार जुड़े होते हैं और इसी तरह सारा नॉलेज ट्रेडिशन जो है वो एक दूसरे में आवाजाही करता है। सबको ये करना चाहिए। एक पूरी शिक्षा के लिए ज़रूरी है कि जिन विषयों में भी आपकी दिलचस्पी हो, वो आपकी डिग्री के लिए चुने गए विषय में शामिल हो या नहीं हो, लेकिन वो सब कुछ पढ़ें जो जीवन को समझने के लिए ज़रूरी है।
हम्म।
तो मेरी स्मृति में मतलब अपने विश्वविद्यालय की, अपने शहर की, अपने छात्र जीवन की जो भी छाप है, मुझे ऐसा लगता वो मेरी ऐसी पूंजी थी जिसने जीवन भर मुझे सहारा दिया। लेकिन ये मेरा एक पड़ाव ही था। इसके बाद जब मैं भोपाल काम करने के लिए सर्विस में आया, लोक कला अकादमी में, एक ऐसा विषय मेरे सामने था जिसका आवा साडा मुझे नहीं मालूम था। मैं नहीं जानता था कि लोक संस्कृति क्या है, जनजाति संस्कृति क्या है, इसकी कला क्या है, इसकी वाचिक परंपरा क्या है, मैं नहीं जानता था।
हम्म।
तो मैंने मतलब इसको चुनौती के रूप में लिया और ये देखने की कोशिश की कि क्या भारतवर्ष में किसी दूसरे राज्य में इस तरह की कोई सेपरेट स्टेट एकेडमी ट्राइबल और फोक आर्ट की है, मुझे पता चला नहीं है।
जी।
तो मेरे सामने काम करने के लिए देश में कोई मॉडल नहीं था। तो अपने अधिकारियों से मैंने इस समस्या को बताया कि मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है कि मैं क्या करने लगूं। मैं खुद तो सिफर हूँ ही, लेकिन मुझे कोई आधार सामग्री भी नहीं मिल रही है। तो मेरे अधिकारी उस समय जो मुझे निष्ठुर मालूम पड़े थे, दरअसल वे कृपालु थे, उनने कहा दरअसल तुम कुछ ऐसा समझो कि तुम्हें कहीं कुछ नहीं मिलेगा, तुम्हें एक ऐसे रास्ते पे चलना है जो रास्ता तुम्हें बनाना भी है और उस बनाए हुए रास्ते पे चलना भी है।
हम्म। हम्म। चलना भी। जी।
<laughs> तो बत्तीस वर्षों की मेरी जीवन यात्रा जो थी वो अपने ही बनाए रास्ते पे चली और मैं समझता हूँ कि बहुत थोड़े से भाग्यशाली लोग होंगे जिनको ये सौभाग्य मिला होगा कि वे अपने बनाए रास्ते पे चलें।
बिल्कुल।
अगर मेरे पास ईमान की शक्ति और सत्यनिष्ठा की दृढ़ता नहीं होती तो मैं कब का भाग जाता, <laughs> लेकिन ऐसा हुआ नहीं। तो मैं समझता हूँ कि मुझे जो जीवन मिला, सफल असफल जीवन बहुत सारे लोगों के होंगे, मैं उस अर्थ में जीवन को कभी नहीं लेता।
हम्म।
मैं मानता हूँ कि जीवन सफल या असफल नहीं होता, जीवन या तो सार्थक होता है या निरर्थक हो जाता है। इस अर्थ में मैं आपसे कह सकता हूँ कि मैंने एक बहुत सार्थक ज़िंदगी जी है और मुझे एक दोष है कि मैंने जीवन को अच्छी जगह लगाया।
एक बार फिर हम आपको सागर विश्वविद्यालय की तरफ ही रख लेते हैं, क्योंकि हम जानते हैं और जैसा आपने भी अभी बताया कि उस समय एक प्रमुख शिक्षा का केंद्र वो बना हुआ था देश भर में और इस कारण कई दार्शनिकों का वहाँ आवागमन होता रहता था। कई महान विभूतियों के छात्र जीवन का साक्षी भी रहा है, चाहे हम नंद दुलारे वाजपेयी जी की बात करें या अशोक वाजपेयी जी की बात करें, प्रभा त्रिपाठी जी की बात करें, इनके साथ आपका सानिध्य रहा होगा। उस किसी विशेष रोचक अनुभव को अगर आप साझा करना चाहें हमारे साथ तो।
देखिए, मैंने जब विश्वविद्यालय में प्रवेश किया, मेरे दुर्भाग्य से आचार्य नंदुलारे वाजपेयी उस समय विक्रम विश्वविद्यालय के कुलपति होकर जा चुके थे।
जी।
अशोक जी दिल्ली चले गए थे। प्रभात त्रिपाठी लेकिन थे।
हम्म।
प्रभात त्रिपाठी से मेरी लंबी चर्चाएँ हुई हैं। उन्होंने डॉक्टर गंगाधर झा के निर्देशन में डॉक्टरेट किया है और वे हिंदी के एक प्रमुख समकालीन कवि और कथाकार के रूप में चर्चित भी थे, तो मेरा उनके साथ बहुत सहकार रहा है।
जी।
चंद्रकांत देवताले पीएचडी करने के लिए उसी वक्त आए थे, तो मेरा उनसे बहुत डायलॉग रहा है। धनंजय वर्मा जो हिंदी के प्रमुख समकालीन आलोचक हैं, उनसे मेरा बहुत संवाद रहा है।
बिल्कुल।
तो मैं खुशकिस्मत हूँ कि मुझे उस समय के सारे प्रमुख लोगों से मिलने का मौका मिला। मैं डॉक्टर अर्जुन मिश्रा के सानिध्य में रहा, जो दर्शन विभाग के अध्यक्ष थे और अद्वैत वेदांत के विशेषज्ञ। मैं डॉक्टर प्रताप चंद्र जी से परिचित और कृपा पात्र रहा, जो भारत में बौद्ध दर्शन के बड़े ख्यात विद्वानों में से एक हैं। ये सारी गैलेक्सी उस समय सागर में थी।
हम्म।
देखिए, पढ़ाई बहुत लोग करते होंगे, लेकिन हमारी परंपरा में सत्संग के बारे में बड़ी महिमा गाई गई है।
जी।
मैं आपसे कह सकता हूँ, मुझे एक एक तरह का बहुत ही प्रतिभाशाली सत्संग मिला था।
हम्म।
पढ़ाई तो हो ही रही थी, इसने मुझे बहुत एनरिच किया, बहुत समृद्ध किया, बहुत दिशाओं में देखना सिखाया।
जी।
सबसे बड़ी चीज, इसने मेरी आंखों को गहरा कर दिया। मैं जीवन को ज्यादा गहराई तक देख सकता हूं, ऐसा मुझे लगता था। <laughs> जी।
जी। जब मैं आपके बारे में रिसर्च कर रहा था तो एक ये बात जानने को मिली कि वहाँ पर आपका साक्षात्कार आचार्य रजनीश से भी हुआ है। उस अनुभव को भी हम चाहेंगे कि आप हमारे श्रोताओं के साथ साझा करें।
<laughs> देखिए, आचार्य रजनीश को जीवन में मैंने एक ही बार देखा। वे सागर विश्वविद्यालय में दर्शन विभाग के छात्र थे। पोस्ट ग्रेजुएशन उन्होंने फिलॉसफी में किया था और उस समय संभवतः जहां तक मुझे याद है प्रोफेसर दया कृष्ण थे वहां पे, अर्जुन मिश्रा भी थे।
हम्म।
तो वे महान प्रतिभाशाली विद्यार्थी के रूप में याद किए जाते थे। मैंने उन्हें विश्वविद्यालय में नहीं देखा, लेकिन आपको मैं एक घटना सुनाना चाहूंगा।
जी।
मैं जब दसवीं क्लास में सागर के एक छोटे से म्युनिसिपल स्कूल में पढ़ता था, उस स्कूल के अहाते में मैंने आचार्य रजनीश को 1970 में देखा और वो जबलपुर से आए थे।
जी।
उस समय आचार्य रजनीश कहलाते थे। तो सागर में उनकी बहन ब्याही हैं, एक हमारे मित्र हैं कैलाश सिंघई, उनसे तो उनकी रिश्तेदारी थी, तो वो अपनी रिश्तेदारी में आए हुए थे।
हम्म।
इस अवसर का लाभ लेकर कैलाश सिंघई और उनके भाई निर्मल सिंघई ने एक आयोजन रखा उनके वक्तव्य का, वो मेरी स्कूल में रख दिया।
हम्म।
तो एक बहुत सादा सा मंच था, एक तखत पड़ा हुआ था, खादी की एक चादर बिछी थी, एक गांव तकिया था और एक माइक रखा हुआ था, कोई भी तामझाम नहीं। और एक बैनर था जिस पे लिखा हुआ था आचार्य रजनीश का प्रवचन, दिनांक और समय। तो मतलब उस समय भी उतने लोकप्रिय नहीं थे, लेकिन वे अद्भुत प्रतिभा के व्यक्ति थे। वो आ, मतलब मैंने जब अपनी स्कूल में ये बैनर देखा तो पता नहीं क्यों मुझे ये उत्सुकता जगी, क्योंकि मैंने आयोजन बहुत तरह के शहर में देखे थे, लेकिन इतना सादा और इतना बाबा नुमा एक आदमी हमारे स्कूल में आ रहे हैं, ऐसे मुझे बड़ी उत्सुकता हुई। तो उस दिन मैं अपने घर नहीं गया छुट्टी के बाद, और मैं अपना बस्ता लेकर बैठ गया उस जगह जहां दरी बिछी थी सबसे आगे। आचार्य जी आए, वहां उस समय दस पंद्रह लोग ही बैठे थे, ज्यादा लोग नहीं थे।
हम्म।
वो आए और उन्होंने सबको नमस्कार किया और बिना किसी को देखे चुपचाप जैसे अपने ही को देख रहे हो, और मन उस तखत पर बैठ गए। थोड़ी देर में उनका परिचय दिया कैलाश ने और ये बताया कि आज वो इस विषय पे कुछ बात करेंगे। तो वक्तव्य शुरू हुआ।
अब मैं आपसे <laughs> क्या बताऊँ कि क्या मेरे जीवन में घटा, चूँकि मैं सबसे आगे बैठा था और धीरे धीरे लोग आके उस अहाते में बैठना शुरू हुए तो उनकी आवाज़ सुन के पंद्रह मिनट के भीतर वो अहाता पूरा भर गया था और मैं बीच में फंस गया, तो मैं निकल भी नहीं सकता था।
जी।
अचानक उनने बोलना शुरू किया। मुझे नहीं मालूम कि ये आदत उनकी बाद में भी बनी रही या नहीं। उस समय वो किसी एक आदमी को टारगेट करके उसका चेहरा देखना शुरू करते थे और बोलते चले जाते थे। संयोग से मैं सबसे आगे बैठा था और उनने मुझे घूरना शुरू किया और वक्तव्य के आखिरी तक उनने मेरे चेहरे से अपनी आँख नहीं हटाई। पूरा वक्तव्य हो गया, मुझे एक भी शब्द घबराहट में समझ में ही नहीं आया। मैं यही नहीं समझ पा रहा था कि ये दाढ़ी वाला आदमी मुझे ही क्यों देख रहा, दूसरे लोगों को क्यों नहीं देख रहा, कोई गड़बड़ है मतलब। <laughs> तो मुझे घबराहट हो रही थी, मुझे कोई वक्तव्य तब समझ में नहीं आया। और इस तरह से वो वक्तव्य समाप्त हुआ। तो सबसे पहले मैं अपना बस्ता उठा के भागने की तैयारी में था। उन्होंने वक्तव्य समाप्त करके सबका नमन किया और जाने लगे। उठ रहे थे अपनी गाड़ी तक जाते, अचानक उनने पीछे देखा और ऐसे करके हाँ, तो मैंने मैंने कोई नमन नमन नहीं किया उनको, मैं डर रहा था।
बुलाया आप।
उन्होंने कहा तुम यहीं पढ़ते हो? मैंने कहा हाँ। अच्छा ठीक, ऐसा करके वो चले गए। बड़े हैरत की बात है, मैं आपसे कैसे बताऊँ, मुझे दसियों बार जीवन में इतने साधन और अवसर थे कि मैं कभी भी जाके उनसे मिल सकता था, <laughs> कभी भी मिल सकता था, लेकिन ऐसा सुयोग ही नहीं हुआ। मुझे हमेशा भीतर से ऐसा लगता था जैसे कोई कह रहा हो कि क्या जरूरत है तुम्हें जाने की, और जीवन भर फिर मुझे ऐसा लगता रहा जैसे कोई दो आँखें मुझे घूर रही हैं। मैं कुछ भी कर रहा हूँ, चाहे मैं अपने एकांत में हूँ या भीड़ भरे शोरगुल में हूँ, मुझे लगता था कोई मुझे देख रहा है। ये अनुभूति थी। और जब जाने का सोचता था तो मुझे ऐसा लगता था कि क्या जरूरत है, मैं तो उनसे मिल चुका हूँ। मैं इतना ही कह सकता हूँ आपसे, यही इंप्रेशन है मेरा। <laughs>
निश्चित तौर पर एक एकमात्र मुलाकात का बहुत गहरा प्रभाव आप पर रहा है उनका।
जी जी।
आगे जब आपकी जीवन यात्रा बढ़ी और फिर आप जब उन्नीस सौ बयासी में आदिम जाति लोक कला एवं बोली विकास अकादमी की ज़िम्मेदारी संभालते हैं, वहाँ पर आप संस्थापक संपादक बनते हैं चौमासा के, उस अनुभव को थोड़ा सा साझा कीजिए।
बड़ी कठिन यात्रा वो भी थी, क्योंकि साहित्य की पत्रिकाओं के लिए ये सुयोग था कि उसका एक लेखक समाज भी था और यथासंभव उसका एक पाठक समाज भी था।
जी।
मुझे तो जो काम मिला था उसके लेख पाठक समाज की तो बात छोड़िए, लेखक समाज तक का मुझे पता नहीं था, लिखने ही वाले इतने कम थे। तो मैं दौड़ दौड़ के पत्र लिख के फोन से संपर्क करके ऐसे सारे लोगों से निवेदन करता था कि वे कुछ आ, किसी पक्ष पे लोक जीवन के बारे में लिखें, कला के बारे में लिखें, वाचिक परंपरा के बारे में लिखें। और धीरे धीरे करके पाँच वर्ष मुझे लगे। पाँच वर्षों में मैंने एक लेखक समाज बनाने में सफलता पाई अखिल भारतीय स्तर पर, और धीरे धीरे उसका एक पाठक समाज भी बनने लगा। तो वहाँ भी हालत यही थी कि रास्ता बनाना था और चलना भी था।
जी, चलना था।
जी।
ज़रूर आपकी इस यात्रा में आपके कई मित्र रहे होंगे जिन्होंने आपको बहुत प्रभावित किया होगा, प्रेरित किया होगा। हम चाहेंगे कि उनका उल्लेख भी आप आज यहाँ पर इस बातचीत में करें।
अगर कोई ये व्यक्तिगत उद्यम होता तो कोई एक दो मित्रों की प्रेरणा का मैं ज़िक्र करता। दरअसल मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि मुझे जो काम मिला उसका रहस्य ही इसमें है कि उसमें एक दो नहीं, एक पूरे लोक समाज और जनजाति समाज की प्रेरणा थी।
जी।
मैं तो मतलब खो गया उसमें। जब समझना शुरू किया तो मैं उसमें खो गया, क्योंकि उनके साथ काम करते, देखते, उनकी रचना को समझते मुझे ऐसा लगा कि मैं पहली बार अपनी परंपरा को समझ रहा हूँ। मुझे एक और भारत दिखा जो मेरी शिक्षा से गायब था, <laughs> मेरे पाठ्यक्रम से गायब था, मेरी आधुनिक बोध से गायब था।
हम्म।
भगवान जाने ये आधुनिकता जिनकी रची हुई है, उनने कभी इस पे विचार किया है या नहीं कि <laughs> परंपरा और देश के लिए वे एक पराये आदमी में बदल गए हैं।
जी।
उनने एक ऐसी आधुनिकता की भारत में रचना कर दी है जो कुल मिला के पश्चिमीकरण है। भारत ने अपनी आधुनिकता खुद नहीं रची, उसने अर्जित नहीं की, उसने उसके लिए मेहनत नहीं की और बिना समझे ही वो परंपरा का आलोचक बन गया। <laughs> समझा ही नहीं। मैं ये कहता हूँ कि परंपरा को समझना और फिर उसका आलोचक होना कोई और बात है, बिना समझे परंपरा को रद्द करना कोई और बात है। मैं ऐसे परंपरा प्रशंसकों का भी विरोधी हूँ जो परंपरा का सार नहीं जानते, जानना ही नहीं चाहते, लेकिन परंपरा की ध्वजा अपने हाथ में रखना चाहते हैं।
बिल्कुल।
दोनों ही लोग बहुत खतरनाक हैं। तो मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि जहाँ परिस्थितियों ने मुझे डाल दिया था, प्रकृति और परमात्मा की कृपा थी, वहाँ परंपरा ने अपने द्वार बहुत प्रेम पूर्वक मेरे लिए खोले। मैं उसके रहस्यों को धीरे धीरे समझ रहा था। मैं समझ रहा था कि भारत में शब्द की ताकत क्या है। मैं समझ रहा था कि भारत का सबसे सामान्य आदमी जिसको हम कहते हैं, उसकी असाधारण रचना प्रतिभा जो है वो कितनी उच्च कोटि की है। मैं ये देख रहा था कि कितना अपमान और उपेक्षा उस आदमी को जीवन में बर्दाश्त करना पड़ती है। मैं ये भी देख रहा था कि कोई अपमान और उपेक्षा उसके मनोबल को तोड़ नहीं पाती। वो मनुष्यों व्यवस्थाओं से लगा के मौसम तक की उपेक्षा की मार बर्दाश्त करता, उसकी छाती बड़ी कड़ी है दुखों को सहने के लिए, लेकिन उसके भीतर आनंद का एक झरना भी है। वो बिना शिकायत किए जीवन से नाच सकता है, गा सकता है। मैंने ये देखा था, मैं देख सकता हूँ कि कैसे एक आदमी कांसे की थाली की आवाज सुन के अपनी कुदाली वहीं छोड़ के नाचना शुरू कर देता है। मैंने देखा है।
जब जीवन बेशर्त होता है तो वो कैसा होता है? जब जीवन उत्सव होता है तो वो कैसा होता है? <laughs> बड़ी अद्भुत पुकार है वो।
तिवारी साहब, जैसे जनजाति समुदाय की चर्चा आपने यहाँ की और हम सभी जानते हैं कि उस समुदाय की जो वाचिक परंपरा है उसको लिपिबद्ध करने का कार्य भी आपने किया है, एक बड़ा कार्य आपके द्वारा हुआ है। तो ये जानना चाहेंगे आपसे कि क्या-क्या चुनौतियाँ आपको इस कार्य में सामने आई और किस तरीके से उसका सामना आपने किया?
देखिए, ये मत कहिए कि मैंने किया। दरअसल मैं एक माध्यम था और वो काम हो रहा था। <laughs> सैकड़ों लोग, सैकड़ों हाथ मेरे साथ थे, सैकड़ों दिमाग, <laughs> है ना? मैं कैसे अपने आप को उसका श्रेय दे लूँ? मैं तो निमित्त सा बन गया केवल। मेरे दिमाग में केवल एक ही चीज़ आई कि हम एक ऐसे समय में हैं जब समृद्ध भाषाएँ जिनके अपने व्याकरण हैं, अपनी लिपियाँ हैं, है ना, अपना समृद्ध साहित्य है, वो तक संकट में है।
जी।
इतने बड़े पैमाने पर टेक्निक का विस्फोट दुनिया में हुआ है, थोड़ी सी भाषाएँ बचेंगी। <laughs> तो अब उन भाषाओं का क्या करें जिनकी अपनी लिपि तक नहीं, जिनके कोई व्याकरण नहीं, उनकी सदियों में रचित ज्ञान संपदा, रचना संपदा जो स्मृति में है और शब्दाधारित है, इसको बचाने की ज़िम्मेदारी, इसको लेकर भारत बेचैन क्यों नहीं होता?
बिल्कुल।
कि अगर हमने इसको नहीं बचाया ये समाप्त हो जाएगा। हम नृत्यों को फिर भी बचा लेंगे, शिल्पों को फिर भी बचा लेंगे, चित्रों को फिर भी बचा लेंगे, क्योंकि वो एक भौतिक रचना है। लेकिन एक अर्थ में जो मौखिक ज्ञान परंपरा और रचना परंपरा है वो तो अमूर्त धरोहर जैसी है।
हम्म।
अमूर्त धरोहर का मतलब है दिखती नहीं है, शब्द को देखोगे कैसे, है ना?
बिल्कुल।
तो अब सारी कठिनाई ये थी कि सांस्कृतिक प्राथमिकता में सरकारों की कहीं भी वाचिक संपदा की धरोहर को बचाना उनकी ज़िम्मेदारी में ही नहीं था। जब मैंने ये उदासीन रवैया देखा कि इसकी कोई चिंता भी नहीं है, मैंने अपने तई इस काम को शुरू किया और हमारी अकादमी ने इस काम को किया।
हम्म।
ये बिल्कुल अलग बात है कि शासन में मुझे किसी ने बाधा नहीं पहुंचाई कभी कि ये काम क्यों कर रहे हो, इसके लिए बजट नहीं मिलेगा, वो सब कुछ मुझे दिया गया। लेकिन धीरे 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 करके इस सदिच्छा से सैकड़ों लोग जुड़ गए मध्य प्रदेश और मध्य प्रदेश के बाहर। तो बहुत बड़ी ज्ञान राशि जो थी वो गीतों के रूप में, कथाओं के रूप में, लंबी गाथाओं के रूप में, पहेलियों, कहावतों और मुहावरों के रूप में और वाचिक ज्ञान की जो संपदा स्मृति में थी उस रूप में कुछ बचा।
बिल्कुल।
मतलब मुझे याद है कि करीब पचास हजार प्रकाशित पृष्ठ जो हैं, वो उस उतनी संपदा को मध्य प्रदेश में बचा लिया गया।
हम्म। वाह।
और ये भारतवर्ष में एक अपूर्व घटना थी, क्योंकि हमारे देश के दूसरे राज्य जो बहुत समृद्ध भी हैं और उनके लिए पैसा कभी कोई समस्या नहीं है, ये उनकी चिंता का विषय नहीं रहा।
बिल्कुल।
मध्य प्रदेश जैसे अपेक्षाकृत आर्थिक सामाजिक रूप से पिछड़े राज्य में ये संभव हो पाया और वो इसलिए नहीं कि वो मैंने किया, इसलिए कि मेरे मन में तो सिर्फ़ एक विचार उठा, एक सदिच्छा थी। और मैं आपको एक बात बताऊँ, एक बार कोई सदिच्छा हृदय में करके तो देखिए, उसके रुकने का कोई उपाय नहीं है, वो होकर रहता है।
जी। बिल्कुल।
मुझे नहीं मालूम कि सैकड़ों लोग मेरे साथ उस काम को करने के लिए कैसे जुड़ गए। उनको वो अपना काम लगने लगा। <laughs> और वो मेरे पास थोड़े थोड़े अंतराल से आने लगे कि साहब, हमने सौ कहानियाँ इकट्ठी की हैं, हमने दो सौ गीत इकट्ठे किए हैं, हमने कहावतें, पहेलियाँ और मुहावरे इकट्ठे किए हैं, हमने बच्चों के खेल गीत इकट्ठे किए हैं। मैं तो विस्मित था ये देख के कि ये तो मैंने इस आदमी से कहा ही नहीं था। लोगों की चेतना भी सक्रिय हो गई।
बिल्कुल।
तो मैं हमेशा बहुत संकोच महसूस करता हूँ जब कोई आदमी मुझे इसका श्रेय देना चाहता है।
जी।
ऐसा।
निश्चित तौर पर आपका अध्ययन बहुत व्यापक है और इसके लिए आपने कई प्रकार के ग्रंथों का अध्ययन किया होगा, हिंदी के ग्रंथों का अध्ययन किया होगा, विदेशी लेखकों को पढ़ा होगा। तो यहाँ एक जिज्ञासा उत्पन्न हो रही है कि प्रिय लेखक आपका कौन सा है या प्रिय किताब कौन सी है जिनसे आप बहुत ज़्यादा प्रभावित हुए और क्यों?
देखिए, साहित्य की श्रेणी में जब हम ज्ञानियों को भी डाल देते हैं, कबीर भी हमारे लिए साहित्य में पढ़ाए जा रहे हैं, मीरा भी पढ़ाए जा रहे हैं, और साहित्य तो है ही मतलब इसके लेखक हैं। मैं इस परंपरा से किसी की कृति को नहीं मतलब चुन पाता, समझ पाता, लेकिन मैं आपसे एक बात कह सकता हूँ, युगों युगों के लिए, भारतीय समाज के लिए तुलसी ने जो काम करके दे दिया, जो प्रेरणा रच दी, अनूठी है इस धरती पर।
जी।
तुलसी के ठीक मूल्यांकन का तो समय नहीं आया, क्योंकि लोगों के अपने जातिगत, वर्णगत <laughs> और घटिया एजेंडा जो ये चलते रहते हैं, इनसे मूल्यांकन साहित्य की दृष्टि है क्या? समाज शास्त्र की दृष्टि ही साहित्य की दृष्टि बन गई है।
हम्म।
जिस दिन हम साहित्य की दृष्टि से तुलसी का मूल्यांकन करेंगे, बहुत बड़ी घटना है, बहुत ही बड़ी घटना है। <laughs> ऐसा तो धरती पर कहीं नहीं हुआ। करोड़ों लोग सुबह उठते ही मतलब जिसकी रची अभ्यर्थना को गाना शुरू कर दें। कोई कविता करोड़ों लोग सुबह होते गाई जाए किसी कविता के भाग्य में, इससे बड़ी मतलब इससे बड़ा पुरुषार्थ कोई होता है और क्या इससे बड़ा भाग्य कविता का हो सकता है, मुझे पता नहीं है।
बिल्कुल।
मतलब
नहीं हो सकता।
ये हो ही नहीं सकता। जिस एक आदमी ने वो किया, वे बहुत विनयी आदमी थे। उनकी तो कृति का ही नाम विनय पत्रिका है। उनने ये सिखाया कि सब छूट जाए तो सबसे आखिरी में ज्ञान का अहंकार भी छोड़ना, क्योंकि ये अंतस्थ है, भीतर रहता, दिखता नहीं है। जिस दिन ये छूटेगा, उस दिन विनय की एक पत्रिका अपने आप रची जाती है। विनय में होना सब अहंकार।
तिवारी जी, बहुत सारगर्भित और एक सार्थक बातचीत आज आपके साथ हुई है। और कोई बात हमारे श्रोताओं के साथ अगर आप साझा करना चाहें तो।
<laughs> दरअसल मैं कुल इतना ही कहना चाहता हूँ कि हमारे देश के जो सबसे साधारण लोग हैं, उनकी असाधारण प्रतिभा पे अपना भरोसा कभी मत खोइए।
वाह।
वे अद्भुत लोग हैं, केवल अवसर की बात है। और कोशिश करें कि जीवन में एक ऐसे आदमी को जिसके लिए कोई अवसर ही नहीं थे, लेकिन जिसके भीतर प्रतिभा थी, उसके लिए एक अवसर निर्मित करने का माध्यम बन सके आप। ये देश दस वर्षों के भीतर बदल जाएगा।
तिवारी जी, एक सार्थक बातचीत के लिए और आकाशवाणी आने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। एक बार फिर आकाशवाणी परिवार की ओर से आपको बहुत बहुत बधाइयाँ।
मैं भी बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ।
नमस्कार।